Hello everyone, good evening. Welcome to gk by Gurjit mam YouTube channel. How's your preparation going on? I hope it will be good. आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। सो, बात करते हैं assistant public sanitary and waste management officer paper two and theory class six रहेगी। Theory class 6 रहेगी और आज की क्लास जो रहेगी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम टॉपिक करेंगे ई आई ए के बारे में। What is E I A and E I A 2006 में क्या था, आज हिस्ट्री करेंगे हम, ई आई ए कहाँ से आया, इंडिया में कब लागू हुआ, तो ये सब बात करेंगे। अब आपने सुना भी होगा न्यूज़ में 2020 में काफ़ी चर्चा में रहा था ई आई ए। एक ऐसा लॉ है, एक ऐसा एक्ट जो हमारे देश में लाया गया था फॉर अ गुड पर्पस, एक अच्छे पर्पस के लिए लाया गया था, because the development activities should not be happening cost what environment, यानी कि आप विकास कीजिए बट विकास के साथ नेचर का भी ध्यान रखना है, जिसे हम क्या बोलते हैं, सतत विकास बोलते हैं। सो, बात करते हैं first of all environmental impact assessment. What is E I A? Environmental impact assessment as a total used to identify the environmental, social and economic impact of a project prior to decision making. यानी कि अगर हम बात करते हैं ई आई ए की, बेसिकली इज़ अ प्रोसेस, ये एक प्रोसेस है जो कि यू एन ई पी ने डिफाइन किया था, जो कि यू एन ई पी ने डिफाइन किया था। ई आई ए का मीनिंग क्या है कि अगर आप कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, कोई भी डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, तो उस प्रोजेक्ट का इम्पैक्ट देखेंगे, किसके ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर देखेंगे, सोसाइटी पर देखेंगे और आर्थिक व्यवस्था पर देखेंगे। फॉर एग्जांपल सपोज करो कोई प्रोजेक्ट है, suppose a project of railway track, एक रेलवे ट्रैक बनाना है, मुझे उस पर रेलवे ट्रैक से कितने ट्रीज़ काटने पड़ेंगे, यानी कि जब ये प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा या बनेगा कितने ट्रीज़ हैं जो कटेंगे वहाँ से, और क्या आसपास रहने वाले लोगों पर इसका कोई फ़र्क पड़ेगा, कोई इम्पैक्ट पड़ेगा। सो, जैसे आपने सुना ही होगा नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन जिसकी जो किसने स्टार्ट किया था, मेधा पाटेकर जी। मेधा पाटेकर जी इतने साल से लड़ रही है, she was actually fighting for that because of the population of there. इतने गांव, इतने सारे लोग वहाँ पर हैं जिसको क्या करना पड़ेगा, डिस्प्लेस करना पड़ेगा। इसलिए जो नर्मदा बचाओ आंदोलन है वो स्टार्ट किया था मेधा पाटेकर जी ने। यानी कि हम बात करते हैं कि अगर सरकार, यानी कि अगर सरकार कोई भी नया प्रोजेक्ट लाती है, नया इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लाती है, it is the duty for all the government to impact and analyse assess environment cost and its social cost, economic cost, everything. यानी कि इन सबको देखना पड़ेगा अगर कोई नया प्रोजेक्ट लाते हैं। यानी इसका उद्देश्य क्या है, परियोजना जैसे प्रारंभिक चरणों में परियोजना के पर्यावरणीय प्रभाव की भविष्यवाणी करनी पड़ेगी। यानी कि इसमें क्या करना पड़ेगा, predict environmental impact of the project. तो ये सब देखना पड़ेगा, सोशल इम्पैक्ट भी, इकोनॉमिक इम्पैक्ट भी एंड एनवायरमेंटल इम्पैक्ट भी देखना पड़ेगा।
अब इंडिया में कब आया, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, will study that because it very important, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कब आया था इंडिया में, कैसे स्टार्ट हुई, वर्ल्ड में कब आया था। सो ये सब बात करते हैं, देख लेते हैं। Need and importance of environmental impact assessment, पर्यावरण प्रभाव आंकलन की आवश्यकता और महत्व। The main aim of EIA is to strike the perfect balance between environmental protection and economic development and ensure the env-, economical development doesn't come at the cost of environmental degradation. Means क्या है इसका मीनिंग क्या है कि आप इकोनॉमिकल ग्रोथ कीजिए, बट जो आपका एनवायरनमेंट है, हमारा एनवायरनमेंट है, उसको भी आपने सुरक्षित रखना है। सो, बात करते हैं कैसे कि हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ साथ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को भी बचाना है। आपके एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन भी होना चाहिए और साथ साथ इकोनॉमिकल जो डेवलपमेंट वो भी होना चाहिए। तो ये सब हम इसमें देखते हैं। नेक्स्ट है EIA facilitates sustainable development by acting as a link between environmental protection and economic development. जैसे मैंने अभी बताया है, इसमें क्या बताया है कि आप इकोनॉमिकल जो डेवलपमेंट है वो कीजिए, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपका जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है उसको भी आपने ध्यान में रखना है। यानी कि एनवायरनमेंट के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी गलत इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए किसी भी तरह का, और जो आसपास के लोग हैं, पॉपुलेशन है, तो उन किसी के ऊपर भी किसी भी तरह का इसका जो इम्पैक्ट है वो नहीं पड़ना चाहिए। एंड बेसिकली क्या है कि EIA helps in a coming up with a feasible and the cost effective method to eliminate or minimize the harmful impact of development project on the environment. अब EIA क्या हेल्प करता है पर्यावरण पर विकास परियोजना के हानिकारक प्रभाव को ख़त्म करने कि अगर आपका कोई प्रोजेक्ट है उसका एनवायरनमेंट के ऊपर कोई गलत प्रभाव तो नहीं है, अगर गलत प्रभाव है तो उसे कैसे ख़त्म करेंगे या उसे कम कैसे कर सकते हैं, तो ये सभी तरीके कौन बताता है, EIA। EIA makes the project flexible enough to adopt the mitigation strategies in the development plans. यानी EIA परियोजना के विकास को योजना शमन रणनीतियों को अपनाने के लिए पर्याप्त और लचीला बनाता है। EIA enables to decision makers to analyze the effect of development activities on the environment well before the development project is implemented. Means क्या है, EIA विकास परियोजना के लागू होने से पहले पर्यावरण पर, यानी कि कोई भी आप परियोजना कोई प्रोजेक्ट ला रहे उसको लागू होने से पहले विकास गतिविधियों यानी कि जो इकोनॉमिकल आपकी ग्रोथ है, डेवलपमेंट आपकी ग्रोथ है के प्रभाव का एनालाइज करने के लिए और उसको डिसीजन मेकिंग करने के लिए उसको क्या बनाता है, कैपेबल बनाता है।
एंड यानी कि अगर हम बात करते हैं बेसिकली क्या है, बेसिकली क्या है, एक स्टडी होती है। इस प्रोसेस में पूरी एक्टिविटीज़ को एनालाइज किया जाता है, लोगों की राय ली जाती है। There is a option of public hearing, मतलब अगर इसमें कोई ऑप्शन होता पब्लिक हियरिंग का तो इसमें क्या होता है कि अगर ये सब चीज़ करेंगे, लोगों से पूछा जाएगा कि ये प्रोजेक्ट करना है, ये सही है या नहीं, आप लोग इससे सहमत हो या नहीं, तो ये सब इसमें रखना पड़ता है कि इसमें ई आई ए में। बट अब जो है ऐसा कोई प्रोसेस नहीं है, मतलब कि प्रोजेक्ट शुरू होने के बाद ही जो है वो देखना पड़ता है, लोगों की राय लेनी पड़ती है, मतलब कि अब इसमें क्या करना पड़ता है, प्रोटेस्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट है history of environmental impact assessment. क्या देख लेते हैं, हिस्ट्री देख लेते हैं Environmental impact assessment की। United States of America came up the first comprehensive environmental legislation National Environmental Policy Act on first of January 1970। यानी कि यूएसए की सरकार ने पहली बार, यूएसए की सरकार ने पहली बार 1970 में अपनी नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी को इसमें इन्वॉल्व किया था। देन इवेंचुअली उसके बाद किसने, न्यूजीलैंड ने, कनाडा ने, यानी कि New Zealand, Canada, Australia also adopted EIA। और इसके बाद soon after that among developing countries, और डेवलपिंग कंट्री में कोलंबिया है, फिलीपींस है, इन सब ने भी इसे जो ई आई ए है उसे अपनी पॉलिसी में इंक्लूड कर लिया, इन सभी देशों ने भी। एंड नेक्स्ट है, अब ये जो डाटा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन 101% देखने को मिलेगा और इस डाटा को, इन जो ईयर्स हैं इनको आपने अच्छे से नोट करना है और इनको लर्न करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं 1972 स्टॉकहोम डिक्लेरेशन ऑफ एनवायरनमेंट, यानी कि 1972 में Stockholm declaration of environment sign किया गया था और भारत भी इसका सिग्नेटरी था, यानी कि इंडिया भी इसका सिग्नेटरी था। देन हमने क्या बनाया, वाटर एंड एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए कानून बनाया। कब बनाया, 1974 एंड 1981, यानी कि then India enacted laws of to control water 1974 and air 1981 pollution soon after. इसके बाद हमने क्या बनाया, वाटर और एयर जो कानून लेके आए। एंड इसके बाद भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई। कब, 1984 में भोपाल गैस लीक डिजास्टर हुआ। अब जब भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई, यानी कि इसे हम ट्रेजेडी का नाम देते हैं, भोपाल गैस ट्रेजेडी में आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि कौन सी गैस लीक हुई थी भोपाल गैस ट्रेजेडी में। सो 1984 में भोपाल गैस ट्रेजेडी के बाद जो हमने एयर पोल्यूशन के लिए, जो हमने वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए लॉज बनाए थे, उन सब की पोल खुल गई। यानी कि ऐसे जो कानून है, ऐसे कानून इफ़ेक्टिव नहीं है, इस तरह के कानून बिल्कुल भी इफ़ेक्टिव नहीं है और इससे ज़्यादा स्ट्रिक्ट जो कानून है वो बनाने की ज़रूरत है। और इसका सबक लेते हुए भारत सरकार ने E P A, E P A 1986 बनाया। क्या बनाया, ई पी ए 1986, यानी कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 बनाया। एंड देन जो है इसके बाद 1986 के बाद 1994 India notified it its first EIA। India ने पहला अपना EIA नोटिफाइड किया कब? 1994 में। ये जो डेट्स हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और इन डेट्स को आपने अच्छे से लर्न करना है, अच्छे से आपने याद करना है, क्योंकि ये जो डाटा है आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में, किसी ना किसी वे से आपको देखने को मिलेगा। एंड दिस इज़, अगर हम बात कर लेते हैं 1997, 1997 की अगर हम बात करें, 1994 India notified its first EIA, यानी कि it is very important in 27 Jan 1994 में, 27 जैन 1994 में हमारी एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है, उन्होंने EPA एक्ट है, उन्होंने क्या बनाया? EPA act. We called this act the umbrella act. क्या बोल सकते हैं इसे? अम्ब्रेला एक्ट भी कहते हैं। द एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986, इन्होंने पहली बार EIA का नोटिफिकेशन निकाला। कब? 1986 में नोटिफाइड निकाला किसका? EIA का। सो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं, in India under which act this EIA is actually include. So answer क्या होगा? एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 एक्चुअली इसमें इंक्लूड किया गया था। फिर धीरे धीरे इसमें कुछ चेंजेस स्टार्ट हुए, चेंजेस स्टार्ट होने स्टार्ट हो गए एंड 1996 में से लीगली हमारे देश के लीगल स्ट्रक्चर में इंक्लूड कर लिया गया। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि हमारे लीगली स्ट्रक्चर में से कब इंक्लूड किया गया? 1996 में। और 1997 में provision of public hearing, provision of public hearing was added. Provision of public hearing कब ऐड किया गया? 1997 में, जिसे हम क्या बोलते हैं? जन सुनवाई भी जिसे हम बोलते हैं। और जन सुनवाई जिसे हम बोलते हैं, कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट तो हमें जन सुनवाई रखनी पड़ती है, मतलब कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट हो जिससे पब्लिक के ऊपर कोई इफेक्ट पड़ता हो, एनवायरनमेंट के ऊपर कोई इफेक्ट पड़ता हो, मीन्स वहाँ के लोगों से पूछना है, प्रोजेक्ट के बारे में बताना है, प्रोजेक्ट के इस तरह का कोई प्रोजेक्ट होगा, कोई भी प्रोजेक्ट जो भी आ, किसी भी आपको किसी प्लेस पर करना पड़ेगा। सो इसमें क्या करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं, पेपर में बताया जाता है, इनके पेपर में एडवर्टाइज करते हैं, बताया जाता है कि ये इस तरह के प्रोजेक्ट है और इतने ट्रीज़ कटेंगे, किसी को कोई आपत्ति है, एनीवन कैन अप्रोच। सो कोई भी अप्रोच कर सकता है अगर किसी को इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट है, in India on 27 Jan 1994 the Union Ministry of Environment and Forest, Government of India under the Environment Protection Act 1986 promulgated and EIA notification making the environmental clearance and activity of the for setting you new project and listed a schedule first of the notification. Means क्या है, भारत में 27 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को केंद्रीय पर्यावरण और वन मंत्रालय भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत पर्यावरण मंजूरी को कोई गतिविधि बनाने या अनुसूची वन में सूचीबद्ध किया। तो इम्पोर्टेंट है किसमें, कौन सी लिस्ट में, वन में। नई परियोजनाओं की स्थापना के लिए ई आई ए अधिसूचना जारी की और अधिसूचना का 1997 में ई आई ए में जन सुनवाई का प्रावधान जोड़ा गया। टू एंड ई आई ए 2006 को मौजूदा कानून में सुधार के उद्देश्य से प्रख्यापित किया गया, यानी कि इसे legislation, existing legislation. And next है, और ये जो अगर हम बात करते हैं किसकी, ई आई ए की, ई आई ए नोटिफिकेशन 2006, इसमें क्या बोला इन्होंने, मैंडेटरी बनाया किसे, ई यानी कि एनवायरमेंटल मैनेजमेंट प्लान बनाने के लिए एक मैंडेटरी बनाया गया। और ये जो ई ए सी एक प्रीलिमिनरी रिपोर्ट तैयार करेगी, यानी कि स्टार्टिंग में रिपोर्ट तैयार होगी, कहाँ पर उस एरिया में जाकर स्टडी की जाती है, स्टडी करेंगे उस एरिया में जाकर जहाँ पर कोई भी प्रोजेक्ट बनना है। सपोज करो कोई फॉरेस्ट काटना है या फॉरेस्ट से कोई रोड निकालना है, कोई रेलवे जो रेलवे ट्रैक है वो निकालनी है, या फिर कोई फैक्ट्री इस्टेब्लिश वहाँ पर करनी है, तो वहाँ पर जाकर यानी कि जो प्रोजेक्ट प्लेस है वहाँ पर जाते हैं। ये सब रिपोर्ट में लिखा जाता है, रिपोर्ट पब्लिश होती है और पब्लिक कंसल्टेशन होती है एंड इफ़ेक्टेड पीपल जो है उनकी क्या डिमांड है और क्या वो चाहते हैं और क्या उनके ऊपर इफ़ेक्ट पड़ता है, तो ये सब इस रिपोर्ट में लिखा जाता है। एंड then जो है इसके बाद क्या होता है, उसके बाद फिर ई ए सी अपनी फाइनल रिपोर्ट तैयार करता है और किसको देता है, एम ओ ई एफ यानी कि ministry of environmental and forest को अपनी फाइनल रिपोर्ट पेश करता है। और ई आई ए नॉर्म से हमें एक लीगल ढांचा मिला है, यानी कि इससे हमें क्या मिल गया, एक लीगल ढांचा मिल गया है कि ये नए प्रोजेक्ट को हम रेगुलेट कर सकते हैं। अगर पर्यावरण पर कोई हार्मफुल इफेक्ट करता है तो असेसमेंट होता है। कैसे होता है असेसमेंट, एक, अ, यानी कि एक्सपर्ट अप्रेजल कमेटी बनाई जाती है, जिसमें इस कमेटी में कौन-कौन होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन-कौन होता है इस कमेटी में। इसमें साइंटिस्ट होते हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं अपने-अपने फील्ड के। एंड नेक्स्ट है, On twenty, uh, 27th Jan 1994, the MOEF notified mandatory EIA under the rules of 5 Environmental Protection and Rules 1986 for the 29 designated project. It was responsible for any large development project. यानी कि 27 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को एम ओ ई एफ ने, अ, 29 नामित परियोजना, आपने याद रखना ये मैं आपको बता रही हूँ 2006 का, क्योंकि 2020 में काफ़ी कुछ चेंजेस हुआ है, लेकिन उससे पहले आपको हिस्ट्री पता होनी चाहिए 2006 का। सो, अ, 29 नामित परियोजनाओं के लिए पर्यावरण संरक्षण, अ, नियम 1986 के नियम 5 के तहत अनिवार्य ई ए अधिसूचित किया गया, यानी कि इसको लीगल फ्रेम में डाल दिया गया। और यह किसी भी बड़ी विकास परियोजनाओं जैसे बांधों, खानों, रिफाइनरी, बड़े वाणिज्यिक परिसरों या फिर जैसे राजमार्ग यानी कि highways and power project, बिजली परियोजनाओं आदि के लिए जिम्मेदार था। और इसने ऐसी परियोजनाओं के लिए पर्याप्त पर्यावरण मंजूरी की प्रक्रिया को निर्दिष्ट, यानी कि आपको पर्यावरण मंजूरी यहाँ से लेनी पड़ेगी किसके लिए, जो आपको ये प्रोजेक्ट दिए गए, यानी कि 29 यहाँ पर प्रोजेक्ट है जो आपको दिए गए हैं। जो 2020 है उसमें कितने कर दिए, उसमें 30 प्रोजेक्ट कर दिए गए हैं। एंड जो EIA की रिपोर्ट होती है, जो EIA की रिपोर्ट होती है it submitted to the agency, यानी कि ये कहाँ पर सबमिट की जाती है, ये एजेंसी को सबमिट की जाती है। और प्रपोजल उसमें देना होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कोई आप रेलवे ट्रैक बना रहे हो या फिर कोई हाईवे बना रहे हो या फिर कोई फैक्ट्री आप बना रहे हो, कि सपोज करो आपको दो बीस हज़ार पेड़ काट रहे हैं आप उस प्लेस से जहाँ पर कोई भी आपको प्रोजेक्ट लगाना है, और किसी प्रोजेक्ट की उसकी जगह किसी दूसरी जगह आप कितने ट्वेंटी थाउजेंड आप ट्री लगा दोगे, तो आप ये क्या करोगे, अपनी रिपोर्ट में लिखोगे। आफ्टर दैट आपको एक क्लियरेंस सर्टिफिकेट मिलता है and now you can go for your project. जब आपको क्लियरेंस सर्टिफिकेट मिल जाता है तब आप अपने प्रोजेक्ट के लिए जा सकते हो। और Environmental impact assessment 2006 में सबसे पहले आया था और ये काफ़ी अच्छा था। जब पहले आया था ये काफ़ी अच्छा था क्योंकि इसमें लोकल कम्युनिटीज यानी कि एनजीओ इन सबको इसमें इंक्लूड किया गया था। किसमें, 2006 के इसमें एनजीओ को इन सभी को इंक्लूड किया गया था और स्टेक होल्डर बनाया गया था। मीनिंग कि अगर सरकार कुछ ऐसा करेगी, यानी कि कोई भी प्रोजेक्ट अगर पास होगा, कोई ऐसा प्रोजेक्ट लेके आए हैं, so government will actually involving all these people in the process. तो गवर्नमेंट जो है इन सभी पीपल को, इन सभी लोगों को इस प्रोजेक्ट में, इस प्रोसेस में शामिल करेगी। और 2006 में चार प्रोसेस का नोटिफिकेशन गया था अकॉर्डिंग टू 2006, क्योंकि मैंने अभी बताया आपको यहाँ पर 2006 की बात हुई है। 2006 में कौन कौन से EIA प्रोसेस थे as per the EIA notification 2006। First of all है स्क्रीनिंग। आपने इसके जो सीरी, सीरियल वाइज इसको याद रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले होती है स्क्रीनिंग, सेकंड जो स्टेप रहता है स्कोपिंग, क्योंकि ये 2006 के अकॉर्डिंग है। देन आती है पब्लिक कंसल्टेंट एंड नेक्स्ट आता है अप्रेजल। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं स्क्रीनिंग। स्क्रीनिंग क्या होती है? स्क्रीनिंग क्या है? पहले प्रोजेक्ट की स्क्रीनिंग होती है। क्या चीज़ें उसमें इन्वॉल्व है, सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रोजेक्ट को EIA करना है या नहीं, यानी कि इस प्रोजेक्ट के लिए EIA की ज़रूरत है भी या नहीं, तो ये ये सब देखते हैं हम उसमें, उसको स्क्रीन कर देंगे। और अगर उसमें EIA की ज़रूरत है या नहीं, येस और नो, इफ़ येस तो गो फॉर नेक्स्ट स्टेप। अगर EIA के यहाँ पर नीड है तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप के लिए जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा, स्कोपिंग रहेगा। स्कोपिंग की अगर हम बात करें मीन्स उस प्रोजेक्ट का स्कोप कितना है, यानी प्रोजेक्ट कितना बड़ा है। सपोज करो आप कोई फैक्ट्री लगा रहे हो, कोई हाईवे बना रहे हो, कोई रेलवे ट्रैक बना रहे हो, कितने एरिया में बनेगी, कितनी बड़ी फैक्ट्री है, कितने केमी कौन सी केमिकल की फैक्ट्री है और कौन सी फैक्ट्री आप ओपन कर रहे हो, इसका कितना बड़ा इम्पैक्ट होगा, यानी कि बड़ी फैक्ट्री है तो कितनी दूर तक इसका इम्पैक्ट होगा, कितने लोग इससे इफ़ेक्टेड होंगे और एनवायरनमेंट के ऊपर इसका कितना इफ़ेक्ट पड़ेगा लॉन्ग टर्म या फिर शॉर्ट टर्म। सो ये सब देखा जाता है किसमें, स्कोपिंग में। एंड स्कोपिंग को डिफाइन करेंगे किसमें हम, सेकंड स्टेप में, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्कोपिंग बोलते हैं।
थर्ड आता है पब्लिक कंसल्टेंट। जैसे मैंने अभी आपको बताया ही है पब्लिक कंसल्टेंट यानी कि public consultation according to EIA notification 2006, this public consultation is perform in two ways. ये दो तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। फर्स्ट रिटर्न कमेंट्स, आप रिटर्न में दे, दे सकते हो, are sought on the draft EIA report from the stakeholders. And second क्या होता है, पब्लिक हियरिंग होती है, is conducted at at और near the proposal project site, यानी कि जहाँ पर भी कोई प्रोजेक्ट बन रहा है, कोई साइट है जहाँ पर वो प्रोजेक्ट बनेगा, कोई फैक्ट्री बनेगी, कोई हाईवे बनेगा या कुछ और जो भी प्रोजेक्ट है उससे रिलेटेड जो बनेगा, तो उस साइट पर जाकर आप लोगों से बात करोगे। और पब्लिक यानी कि जब बात किसकी है, ये पब्लिक कंसल्टेशन की, तो यहाँ पे लोगों से बात करोगे कि वो कितने लोग वहाँ पर इफ़ेक्ट होंगे, क्या क्या इनके ऊपर इम्पैक्ट करे पड़ेगा, बैड या गुड, ये सब किस में आता है, पब्लिक कंसल्टेंट में आता है। लास्ट पे आता है अप्रेजल। अप्रेजल क्या होता है, मूल्यांकन। अप्रेजल की अगर हम बात करें मूल्यांकन, अब अप्रेजल का मीनिंग क्या है? Appraisal means the details scrutiny by the expert appraisal committee और state level expert appraisal committee. इसमें क्या होता है, विशेषज्ञ मूल्यांकन होता है। इसमें जैसे मैंने आपको बताया था अप्रेजल कमेटी में कौन होते हैं, साइंटिस्ट भी होते हैं, अपने फील्ड के एक्सपर्ट होते हैं, मैनेजर्स होते हैं। सो ये सभी कमेटी राज्य स्तरीय यानी कि स्टेट लेवल विशेषज्ञ मूल्यांकन द्वारा विस्तृत जांच की जाती है। देन वो अपना प्रपोजल, आपका प्रपोजल एक्सेप्ट होगा या नहीं, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, अप्रेजल कमेटी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपका एक्सेप्ट होगा तो आप अपने कोई भी जो प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट कर सकते हो, अगर रिजेक्ट होगा तो दोबारा से फिर आपको उसकी जो भी रिपोर्ट है उसको देखना पड़ेगा और जो कमेटी है उससे आपको बात करनी पड़ेगी। सो ये था हमारा आज का, आज की वीडियो, एक थ्योरी क्लास थी जो ई आई आपका टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ई आई ए का, जो आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि आप ऑब्जेक्टिव तभी करोगे जब आपको इसकी हिस्ट्री पता होगी। हमने क्या किया, 2006 के बारे में किया, अभी 2020 में काफ़ी कुछ चेंजेस कर दिया है, और 2006 में क्या था, 2020 में क्या कुछ चेंज हुआ है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि जब तक आपको हिस्ट्री नहीं पता होगी आप 2020 में क्या चेंज हुआ है तो आप दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाओगे। सो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस द बेल आइकन, जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। Thank you, thanks for watching.